So finally Niva Bupa ने अपना नया प्लान लॉन्च कर दिया है 2024 के लिए। Niva bupa Aspire plan सिर्फ यंग लोगों को टारगेट करने के लिए लॉन्च किया है, people between age 18 to 35 years of age. But इस प्लान को 65 ईयर्स तक के पीपल भी ले सकते हैं बिना किसी रिस्ट्रिक्शंस के, बियॉन्ड 65 not eligible. ये प्लान ना बहुत ज़्यादा फैंसी है, खासकर अगर आप पॉलिसी बाजार या फिर डिटो जैसे प्लेटफॉर्म पे जाके पूछोगे ना, फिर डायरेक्टली इनके वेबसाइट पर भी जाके अगर इनके कस्टमर से बात करोगे ना, तो इतने सारी चीज़ें बताएंगे कि आपको भी लगेगा फर्स्ट टॉक में कि यार बहुत ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी इन्होंने भर भर के सारी चीज़ें रखा है। प्लान बहुत अच्छा है नो डाउट, लेकिन ये सभी के लिए नहीं है। सबसे बड़ा लिमिटेशन मुझे यही लगा कि इसमें जो इनके एग्जिस्टिंग कस्टमर्स है Niva Bupa रीअश्योर वाले 2.0 वाले, वो एलिजिबल नहीं है इस प्लान में माइग्रेट करने के लिए। अगर आपने इस प्लान को ऑलरेडी फिल्टर आउट करके रखा है या फिर सोच रहे हो कि इस प्लान को लेना चाहिए या फिर नहीं, डाउटफुल हो, तो मेरी ये दो वीडियोस पार्ट 1 और पार्ट 2 आने वाली है, वो दोनों ही वीडियोस आपके हर एक डाउट्स क्लियर कर देंगे। So let's get started. Aspire plan का जो इनका मेन USP है ना, ये इनके 6 फीचर्स है, जो कि है miracle benefit, booster plus, fast forward, lock the clock, cashback and borderless benefit. ये इसी की वजह से ये प्लान इतना ज़्यादा पॉपुलर, इतना ज़्यादा बिक रहा है। कस्टमर केयर वाले भी या फिर आपके एजेंट्स भी यही सारी चीज़ें बता के आपको ये प्लान बेच रहे हैं। इस प्लान में जो सबसे बड़ा USP है वो है इनका बूस्टर प्लस बेनिफिट। मैं इसको एक बेसिक तरीके से समझा देता हूँ सो that कि आपको समझ में आने के बाद ये प्लान जो है आपको ऑलमोस्ट हर तरीके से समझ आएगा। अगर आप 10 लाख रुपए की पॉलिसी ले रहे हो first time, that mean 0 year पे, और आपने इस अमाउंट को पूरे साल में बिल्कुल भी यूटिलाइज नहीं किया, तो आपके फर्स्ट रिन्यूअल पे आपका जो बेसिक 10 लाख का सम इंश्योर्ड है वो पहली बार तो ये रिफ्रेश हो जाएगा, हर साल आपको ये नया मिलता है। आपका जो अनयूटिलाइज्ड अमाउंट है ना वो एज अ बूस्टर प्लस के बास्केट में ऐड हो जाएगा और आप दोनों ही अमाउंट एक साथ एक हॉस्पिटलाइजेशन में यूज़ कर सकोगे। तो यही है इनका बूस्टर प्लस बेनिफिट। और अगर आपने इस टोटल अमाउंट को भी यूटिलाइज नहीं किया और आपका सेकेंड रिन्यूअल आ गया, तो आपका जो बेसिक 10 लाख का सम इंश्योर्ड है ना वो रिन्यू हो जाएगा, that means refresh हो जाएगा, और जो प्रीवियस वाला अनयूटिलाइज्ड अमाउंट था वो आपका एज अ बूस्टर प्लस वाले बास्केट में ऐड हो जाएगा। That means कि आपके सेकेंड ईयर पे 10 लाख की पॉलिसी काम करेगी एज अ 30 लाख के इंश्योरेंस की तरह, और वैसे ही ये प्रोसेस कंटिन्यू होता रहेगा। इसी को लोग कहते हैं बूस्टर प्लस बेनिफिट। इसी वजह से आपने सुना होगा कि बहुत सारे आपको एजेंट ने भी कहा होगा कि ये 10 लाख की पॉलिसी ले लो, 10 साल के अंदर आपकी हो जाएगी 1 करोड़ 10 लाख की पॉलिसी। बेस्ड ऑन की बूस्टर बेनिफिट आप कितना कलेक्ट कर सकते हो, Niva bupa Aspire में आपको 4 वेरिएंट्स देखने मिल जाते हैं। फर्स्ट वन is gold, जिसमें कि आप बूस्टर सिर्फ 3 टाइम्स तक एक्यूमुलेट कर सकते हो। डायमंड में आप 5 टाइम्स तक एक्यूमुलेट कर सकते हो, प्लैटिनम में आप 10 टाइम्स तक एक्यूमुलेट कर सकते हो और टाइटेनियम में भी आप 10 टाइम्स तक एक्यूमुलेट कर सकते हो on top of your basic sum insured. इस प्लान में आपको एक लॉक the clock feature भी देखने मिल जाता है, जो कि मुझे पर्सनली पसंद है।
एंड एक्चुअली ये उन लोगों के लिए काम आ सकता है जिनके पास ऑलरेडी कोई कॉर्पोरेट इंश्योरेंस है, जिनको कि ऑलरेडी जॉब से मिलता है ना 2 लाख का, 4 लाख का, 5 लाख का, 10 लाख का इंश्योरेंस, और वो चाहते हैं कि यार रिटायरमेंट के लिए हम एक अलग से इंश्योरेंस लेके रखें, तो उस केस में आप Niva bupa का ये Aspire plan ले सकते हो। आप किसी भी पर्टिकुलर एज में ले लेते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने 30 की उम्र में ले लिया और आपने इस वाले प्लान में बिल्कुल भी क्लेम नहीं किया, आप 40 के हो गए, 45 के हो गए, फिर भी आपका जो प्रीमियम चार्ज किया जाएगा ना वो 30 की उम्र के हिसाब से ही किया जाएगा। और इसी को कहते हैं Lock the clock feature. और ये Lock the clock feature आपको डायमंड के अंदर मिल जाता है, प्लैटिनम में भी मिल जाता है और टाइटेनियम प्लान में भी आपको देखने मिल जाता है। ये तो उन लोगों के लिए अच्छा जिनके पास ऑलरेडी कोई कॉर्पोरेट पॉलिसी है, लेकिन अगर आप यंग हो between 18 to 35 years of age, जिसके लिए ये प्लान लॉन्च किया गया, तो ये आपके लिए एक्चुअल में यूज़ नहीं होगा। क्यों नहीं होगा वो मैंने पार्ट 2 में बताया, because बहुत सारे लिमिटेशंस है। कंपनीज ना इस तरीके से आपके सामने प्रेजेंट करती है जैसे कि इससे बेस्ट प्लान मार्केट में कोई है ही नहीं, Lock the clock जैसे कि आपके लिए ही बनाया गया, बट ऐसा कुछ नहीं। At the end it's a marketing strategies and at the end यार कंपनी को भी प्रॉफिटेबल होना पड़ता है। इस प्लान में आपको मैटरनिटी बेनिफिट भी देखने मिल जाता है जो कि मिरेकल नाम से आता है। एंड बेस्ड ऑन कि आपने कितने लाख का सम इंश्योर्ड लिया है, आपको एक मैटरनिटी बेनिफिट की लिमिट दी जाती है। इन्होंने इतनी कम लिमिट दी है ना कि अगर आप सोचोगे भी कि मुझे मैटरनिटी के लिए ये प्लान लेना चाहिए या फिर नहीं, तो डेफिनेटली आपको ना ही सुनाई देगा, क्योंकि इस पर्टिकुलर लिमिट में यार कुछ भी नहीं होता, because कुछ इमरजेंसीज हो गई मैटरनिटी के टाइम पे तो आप फंस जाओगे। अब ये जो मैटरनिटी बेनिफिट की लिमिट है ना, इसको भी आप Booster plus की तरह एक्यूमुलेट कर सकते हो, डिपेंडिंग कि आपने कौन सा प्लान चूज किया है। तो गोल्ड प्लान होगा तो आप 3x तक का मैटरनिटी लिमिट जो है बूस्ट कर सकते हो, टाइटेनियम होगा तो आप 10x तक का लिमिट जो है एज इन एक्यूमुलेट कर सकते हो एज अ बूस्टर या फिर मैटरनिटी प्लस बेनिफिट। अगर आप चाहते हो कि आपके मैटरनिटी बेनिफिट की वजह से जो आपका Lock the clock feature है वो ब्रेक ना हो या फिर नल एंड वॉइड ना हो, तो आप टाइटेनियम प्लान ले सकते हो, जिसमें कि आपको ऑप्शन मिल जाता है Lock the clock plus का, जिसमें कि अगर आप मैटरनिटी बेनिफिट लेते भी हो फिर भी आपका Lock the clock जो फीचर है वो बना रहेगा। तो उसी को कहते हैं Lock the clock plus.
अगर आपको मैटरनिटी बेनिफिट यूज़ करना है तो आपको पर्टिकुलर वेटिंग पीरियड यूज़ करना पड़ेगा जो कि इन्होंने प्लान के बेसिस पे रखा है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, अगर आपके पास गोल्ड प्लान है तो आपको 4 इयर्स तक का वेटिंग पीरियड देखने मिल जाता है। वहीं डायमंड के लिए 2 इयर्स का है, प्लैटिनम और टाइटेनियम के लिए इन्होंने सिर्फ और सिर्फ 9 मंथ्स का वेटिंग पीरियड रखा है। कोई भी कैलकुलेशन बिठा लो ना, ये आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा, स्पेशली फॉर the maternity, क्योंकि मैटरनिटी के लिए स्पेशल प्लान्स मार्केट में बने हैं और वहाँ पे आपको लाखों रुपए तक की लिमिट मिल जाती है without any condition. Aspire policy में बहुत सारे राइडर्स मिल जाते हैं जैसे कि आप लोग देख सकते हो, लेकिन जो इम्पोर्टेंट राइडर्स है ना वो बहुत महंगे हैं और जो अनवांटेड या फिर not that useful वाले राइडर्स है ना वो सस्ते मिलते हैं, तो कहीं ना कहीं आप अनवांटेड राइडर्स ले लोगे। इसके लिए मैं आपको हर एक राइडर्स एक्सप्लेन कर देता हूँ और उसके हिसाब से आप खुद सेलेक्ट कर लेना कि आपके लिए कौन सा ज़्यादा यूजफुल रहेगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कैशबैक की। तो अगर आप अपने एजेंट से सुनोगे या फिर पॉलिसी बाजार से सुनोगे या फिर डायरेक्टली Niva bupa या फिर डिटो वाले से सुनोगे ना, तो आपको ऐसे पिच करेंगे कि जैसे कि ये सबसे बेस्ट फीचर है एंड आपको कुछ अनोखी चीज़ मिल रही है या फिर बहुत ज़्यादा डिस्काउंट मिल रहा है। तो it is just that कि इस प्लान में कैशबैक में आपको फर्स्ट ईयर के लिए सिर्फ 10% का एज इन कैशबैक मिलता है, उसको कैशबैक बोला गया है, एंड आपको हर साल 5% का कैशबैक मिलता है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि इसका जो चार्ज है ना आपको अलग से पे करना पड़ता है, आपके पॉलिसी में ऐड करोगे ना ये राइडर तभी जाके आपको मिलेगा, नहीं करोगे तो नहीं मिलेगा। अगर आप कैलकुलेट करोगे amount invested as a rider और amount you get as a cashback, तो कहीं ना कहीं यार 62 रुपीज़ मिल रहा है यहाँ पे मेरे वाले केस में। आपके केस में अगर आपको बेनिफिट लगेगा तो आप ले सकते हो, नहीं लगेगा तो आप मत लो, because at the end ये जो कैशबैक है ना उसका राइडर का कॉस्ट ही हो जाता है अराउंड 3 to 4% के। Next is future ready. अब ये थोड़ा सा यूजफुल है और इसका जो प्रीमियम है ना वो भी कंपैरेटिवली कम ही पे करना पड़ता है, बट मेरे ख्याल से थोड़ा सा यूजफुल हो जाता है, because अगर आप यंग हो, आप इन फ्यूचर अभी डेफिनेटली शादी करने वाले हो आपसे 2 साल 3 साल 4 साल बाद, तो जो भी आपने वेटिंग पीरियड सर्व कर लिया वो आपके वाइफ को या फिर आपके हस्बैंड को सर्व नहीं करना पड़ेगा। That means जो भी इनिशियल वेटिंग पीरियड होता है ना 30 डेज का या फिर 2 इयर्स का स्लो ग्रोइंग डिजीज वाला वेटिंग पीरियड होता है, या फिर आपकी वाइफ को कोई डिजीज होगा जैसे कि ब्लड प्रेशर, हाइपरटेंशन या फिर छोटी मोटी कोई भी प्रॉब्लम होगी, तो वो सारी चीज़ों का वेटिंग पीरियड आपकी वाइफ को सर्व नहीं करना पड़ेगा, because आपने ऑलरेडी एग्जॉस्ट कर दिया क्योंकि आपने ये फ्यूचर रेडी वाला प्रीमियम पे करके ये राइडर ले लिया। Next is safe guard plus rider. इस पॉलिसी में आपको दो तरीके के राइडर्स मिल जाते हैं जो कि सेम कैटेगरी में आते हैं, लेकिन एक है सेफ गार्ड राइडर और दूसरा है safe guard plus rider. Safe guard और सेफ गार्ड प्लस राइडर में जो भी कवर होता है ना उसका लिस्ट पूरा आपको इनके पॉलिसी वर्डिंग्स में मिल जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो कि एनेक्सर 1 का लिस्ट 1 यहाँ पे बहुत ज़्यादा बड़ा इन्होंने लिस्ट कवर किया, तो ज़्यादातर चीज़ें एनेक्सर 1 में ही लिस्ट 1 में कवर हो जाती है। लेकिन अगर आप चाहते हो कि हर एक चीज़ कवर हो लिस्ट 2 की और लिस्ट 3 की और लिस्ट 4 की, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, अगर आप लोग ये सारी चीज़ें कवरेज चाहते हो तो आपको प्लस राइडर ही लेना पड़ेगा सेफ गार्ड का। बहुत लोग कहते हैं ना कि यार उनका एडमिशन या फिर रजिस्ट्रेशन चार्जेस उनको जेब से पे करना पड़ेगा, इंश्योरेंस वालों ने नहीं पे किया, तो अगर आपके पास प्लस वाला राइडर होगा ना तो आपको ये सारी चीज़ें रजिस्ट्रेशन वाले पैसे मिल जाएंगे। तो ये लिस्ट आप एक बार देख सकते हो इनके पॉलिसी वर्डिंग से। Next is personal accidental rider. तो इसके लिए आपको ना बहुत ज़्यादा पैसे देने पड़ जाते हैं, तो मेरे ख्याल से ये not that important, लेकिन अगर आप ले रहे हो यार तो अनवांटेड आप पैसे वेस्ट करोगे। इंस्टेड आप एक अलग से एक इंश्योरेंस ले लो जो कि आप लाइफ लॉन्ग कंटिन्यू करोगे, या फिर अगर आप लाइफ इंश्योरेंस ले रहे हो तो उसी में ऐड कर लेना अच्छा वाला, सो that की जो प्रीमियम है ना वो लाइफ टाइम के लिए फिक्स हो जाता है। इसका जो प्रीमियम है ना एक तो बहुत ज़्यादा रहता है, अनवांटेड चीज़ है खासकर हेल्थ इंश्योरेंस में, because अगर एक्सीडेंट हो रहा है तो अगर आप जिंदा बच गए तो आपको ये इंश्योरेंस कवर दे रही है, मान लो अगर आपकी डेथ हो जाती है तो वो आपको लाइफ इंश्योरेंस से तो पैसे मिल ही जाने, तो it is of not useful. Next is disease management. अब ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट राइडर है अगर आपको ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम या फिर डायबिटीज़ का प्रॉब्लम, because Niva Bupa में इस प्लान में आपको डे 1 से कवरेज दे दिया जाता है अगर आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा प्रीमियम पे करते हो, वरना आपको पर्टिकुलर प्लान के हिसाब से आपको वेटिंग पीरियड सर्व करना पड़ेगा। लेकिन अगर आपको फियर फैक्टर है तो ये वाला आप राइडर ले सकते हो एंड अच्छे फीचर्स आपको मिल जाते हैं एक छोटे से प्रीमियम में। Next rider is borderless coverage. अब ये जो चीज़ है ना, ये बहुत लोगों को इंपॉर्टेंट नहीं लगेगी, लेकिन जो लोग एज ए बाहर फॉरेन कंट्रीज में घूमने जाते हैं या फिर स्टडी पर्पज के लिए जाते हैं, तो वो ये लोग ये वाला राइडर्स अपने पॉलिसी में ऐड कर सकते हैं। तो इसके अंदर भी आपको अलग अलग को पेमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप चूज करना जीरो को पेमेंट, because अगर आपने 10-20 को पेमेंट भी चूज कर दिया ना तो फॉरेन कंट्रीज में बहुत ज़्यादा पैसे आपको देने पड़ सकते हैं। आप लोग एक्चुअल में फॉरेन कवरेज चाहते हो ना, मिनिमम आपके पास सम इंश्योर्ड 1 CR का होना चाहिए। और मैं तो यही कहूँगा कि इस प्लान को एटलीस्ट आप अवॉइड करो फॉरेन कवरेज के लिए। Next is OPD coverage. Plan तो बहुत अच्छा है, लेकिन इसका जो प्रीमियम लोगों से चार्ज किया जाता है ना वो बहुत ज़्यादा है। अगर आपके बजट में है तो आप ले सकते हो। इसमें हर तरीके का OPD cover हो जाता है, जैसे कि अगर फिजिकल कंसल्टेशन लेना, that means in person जाके डॉक्टर से मिलना है तो वो भी इसमें कवर्ड है। अगर फार्मेसी जो डॉक्टर्स ने मेडिसिन प्रिस्क्राइब किए, जो भी मेडिसिन लग रही उसके पैसे भी आपको कवर्ड मिलते हैं। डायग्नोस्टिक्स टेस्ट मिलते हैं, भले वो पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव है, डजेंट मैटर। यहाँ पे आपको जिम मेंबरशिप भी मिल जाती है, लेकिन इनके नेटवर्क जिम नेटवर्क्स में ही आपको अलाउड होगा। अगर आपको लगे यूजफुल है तो आप ले सकते हो। Next is annual aggregate deductible. अब ये छोटा सा अमाउंट आप अपने जेब से पे करके बाकी का जो पैसे ना वो इंश्योरेंस कंपनी से ले सकते हो। इसी चीज़ को कहा जाता है एनुअल डिडक्टेबल। अगर आपने एनुअल डिडक्टेबल 20,000 रुपये का लिया हुआ है तो आपको अपने पॉलिसी जो ईयर होता है ना उसके अंदर आपको बस एक बार 20,000 अपने जेब से पे करने, उसके बियॉन्ड कोई भी बिल आता है कितने भी नंबर ऑफ हॉस्पिटलाइजेशन के लिए तो कंपनी आपको पे करेगी। वैसे इस प्लान में अलग अलग डिडक्टेबल के ऑप्शन है, 50,000 1 लाख तक का ऑप्शन आपको देखने में मिल जाता है। Next is hospital cash. अब ये वाला जो राइडर है ना वो आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है, because it's a personal choice. अगर आप हॉस्पिटलाइज हो जाते हो तो आपको कैश का बेनिफिट चाहिए या फिर नहीं, तो आप वो खुद देख सकते हो, because it is, I feel it is not that important, but अगर आपको इंपॉर्टेंट लग रहा है तो आप ये ले सकते हो। तो फ्रेंड्स, अब तक मैंने आपको ये सिर्फ ओवरव्यू दिया कि ये प्लान Niva bupa Aspire किस तरीके से काम करता है, इसमें क्या क्या एक्स्ट्रा चीज़ें मिल जाती है। ये पार्ट 1 था, पार्ट 2 भी मैंने बनाया, इसका आपको लिंक मिल जाएगा आई बटन में या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके आप देख सकते हो। उसमें मैंने बताया कि ये प्लान एक्चुअल में जो फीचर्स है ना वो किस तरीके से काम करता है, क्या लिमिटेशंस है और क्या क्या चीज़ें कवर्ड है और क्या क्या चीज़ें कवर्ड नहीं है। तो अगर आप चाहते हो कि मैं आपको पर्सनली एडवाइस दूं कि आपके लिए क्या बेस्ट इंश्योरेंस हो सकता है आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से, आपके बजट के हिसाब से, आपके लोकेलिटी के हिसाब से, तो आप लोग मुझसे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हो। आपको लिंक मिल जाएगा in the description box below. And हमारा 1-to-1 communication होता है वीडियो कॉल के जरिए, सो that कि मैं आपको समझ के आपके रिक्वायरमेंट्स को एक best to best plan suggestion दूँ एंड आपको एक लाइफ टाइम सर्विस दूँ।